हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। तो आज का नुस्खा बहुत ही सरल नुस्खा है और घरेलू नुस्खा है उनके लिए जो अपने दांतों की समस्या से जूझ रहे हैं। अब बहुत से ऐसे भी हैं अपने दांतों का बहुत ख्याल रखते हैं, लेकिन फिर भी उनको थोड़ी थोड़ी प्रॉब्लम क्रिएट होती रहती है दांतों से। चलिए, चाहे आपको कैविटी की परेशानी हो या कई बार देखा जाता है बहुत सी बार मसूड़ों से ब्लीडिंग होने लगती है, खून निकलने लगता है, कई बार मसूड़ों में पस बन जाती है, स्वेलिंग परेशान करती है, ठंडा गर्म पानी लगता है या दांत हिलने लगते हैं, या बहुत से ऐसे भी होंगे वो चाहेंगे जी आ, उनके भाई दांत बेकार हो गए हैं गुटखे तंबाकू खाकर और इनमें सफेदी आती ही नहीं है। वो चाहते हैं कि उनके Teeth बिल्कुल वाइटनेस हो जाएं, बिल्कुल सफेद हो जाएं, तो वो भी इससे ही हो जाएंगे। चलिए ज्यादा बात ना करते हुए सीधे नुस्खे की तरफ चलते हैं। आपको इसके लिए एल्यूम लेनी है, यानी कि फिटकरी। फिटकरी आपको आसानी से पता है मिल जाती है, किसी भी पंसारी से, किसी भी परचून वाले की दुकान से आपको मिल जाएगी। फिटकरी की मात्रा रखें आप 50 ग्राम। अब इसको फिटकरी को लेकर तवे पर भून लें। भूनना कैसे है, तवे पर मंदी आंच में, धीमी आंच में आप तवे पर फिटकरी को रख दें, उसको चलाएं ना। थोड़ी देर बाद ही वो पिघल जाएगी। उसके बाद आप आंच को बंद कर दें और ठंडा होने दें। ठंडा होने के बाद उसको छुटा लें तवे से और पीस कर पाउडर बना लें। इसके अंदर आपको 10 ग्राम काला नमक लेना है। काला नमक भी पीस कर, जो फिटकरी का पाउडर 50 ग्राम फिटकरी लेनी है, 10 ग्राम काला नमक ध्यान रखें आप। तो 50 ग्राम फिटकरी पीस कर आपने भून कर जो तैयार करी है उसी पाउडर के अंदर आप 10 ग्राम काला नमक पीस कर मिला लें। अब 10 ग्राम इसके अंदर खाने वाला सोडा मिलाना है। ये तीन चीजें ही लेनी है आपको, यानी 50 ग्राम फिटकरी, 10 ग्राम काला नमक और 10 ग्राम खाने वाला सोडा। अब ये तीनों चीजें एक साथ पाउडर मिक्स हो गया है, आपका ये मंजन तैयार है। मंजन कहें या औषधि कहें, दांतों के लिए रामबाण काम करती है। छोटा सिंपल सा ही नुस्खा है जैसे मैंने कहा आपको। अब करना क्या है, आपको थोड़ा सा लेकर हथेली पर रख लें इसको और थोड़ा सा सरसों का तेल मिलाकर इसका पेस्ट बना लें। अब इस पेस्ट को उंगली की सहायता से करना है, ब्रश वगैरह इस्तेमाल नहीं करना, Teeth ब्रश जो इस्तेमाल करते हैं उसका इस्तेमाल नहीं करना, इसके साथ में उंगली से आपको करना है। अच्छी तरह से करें, अंदर तक करें और एक डेढ़ मिनट या दो मिनट तक इसको लगा रहने दें। उसके बाद गुनगुने लुक वार्म वाटर से इसको वॉश कर लें, कुल्ला कर लें। बस आपको इतना करना है डेली। सुबह शाम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर छोटा बच्चा है, छोटे बच्चों को भी करा सकते हैं, कोई बुजुर्ग है उसको भी करा सकते हैं, कोई भी इसको कर सकता है। अच्छा, इसको रेगुलर भी इस्तेमाल करा जा सकता है, कोई आपत्ति नहीं है। अब उससे ऐसे हैं भाई ब्लीडिंग ज्यादा हो रही है, बिल्कुल एक बारी में ठीक हो जाएगा वो।
असर एक बारी में इसका आ जाए। किसी को पेन हो रहा है तुरंत करा दो आप, पेन भी बंद हो जाएगा। और बहुत से ऐसे भी हैं भाई, पस इनकी खत्म नहीं होती और स्वेलिंग कभी खत्म नहीं होती, स्वेलिंग भी इससे खत्म होती चली जाती है। बहुत से ऐसे हैं गुटखा पान तंबाकू खाकर उनके दांत गंदे हो चुके हैं, वो चाहते हैं हमारे दांत बिल्कुल सफेद हो जाएं, चमक जाएं, तो इसके लिए हम क्या करें, तो वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप लगातार इसको भी इस्तेमाल कर सकते हो और जब आपको ठीक लगे कोई बात नहीं, इसको आप छोड़ दें, नॉर्मल मंजन या पेस्ट वगैरह जो भी आप करते हैं वो कर सकते हैं बस। तो ये आप इस्तेमाल करें और दांतों की सुरक्षा इससे रहेगी। बाकी खान पान का भी ध्यान रखें भाई, पेट का ध्यान रखें, पेट साफ रखें। और हर वीडियो में कहता हूं पेट हमेशा साफ रहे आपका तो कोई रोग आपके पास भटकेगा भी नहीं। चलिए इस वीडियो में यही था आज। बाकी जिस क्षेत्र में आप होंगे हंसते रहेंगे, मुस्कुराते रहेंगे, अपना ध्यान रखेंगे, अपने बच्चों का, अपने परिवार वालों का और अपने माता पिता की सेवा करेंगे। कल मिलते हैं नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।